दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel study with Anup पर। दोस्तों, छत्तीसगढ़ में एक वैकेंसी आई है जिसके बारे में आपको अपडेट देने जा रहा हूं। तो वीडियो को बिना स्किप किए हुए लास्ट तक ज़रूर देखें और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल वाले आइकन को ज़रूर दबाइए ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो आइए स्टार्ट करते हैं। तो ये जो आपका विज्ञापन जारी किया गया है, ये जारी किया गया है कार्यालय जिला आयुर्वेद अधिकारी बलौदा बाजार छत्तीसगढ़ की ओर से। तो इस विज्ञापन की डिटेल में जानकारी आइए लेते हैं, क्या लिखा है इसमें। तो देखिए, इसमें लिखा है कि आपका कार्यालय छत्तीसगढ़ राज्य आयुष सोसाइटी, राष्ट्रीय आयुष मिशन संचालनालय, आयुर्वेद योग एवं प्राकृतिक चिकित्सा, यूनानी सिद्ध एवं होम्योपैथी आयुष का पत्र क्रमांक ये रायपुर दिनांक 25/8/2022 द्वारा जिला मुख्यालय बलौदा बाजार में योग प्रशिक्षक के पद पर। ध्यान रखें कि जो पोस्ट है वो है योग प्रशिक्षक, इस पर आपकी वैकेंसी निकाली गई है। तो अब जो है प्रतिदिन योगाभ्यास कराने हेतु योग्य शिक्षक पद पर नियुक्त किए जाने हेतु आवेदन पत्र आमंत्रित किया जा रहा है। यानी कि जो लोग इस वैकेंसी के लिए एलिजिबल हैं वो लोग इस पे आवेदन कर सकते हैं योग प्रशिक्षक पद के लिए। इच्छुक उम्मीदवार जो नीचे विवरण दिया गया है उसके प्रारूप में 18/4/2023 तक, यानी कि 18 अप्रैल तक आप आवेदन कर सकते हैं। इसीलिए अगर आप एलिजिबल हैं देख लीजिए, और अगर आप चाहते हैं आवेदन करना तो आप जल्दी से आवेदन कर दीजिए। ठीक है, देखिए आपका जो आवेदन है ना वो ऑफलाइन होगा। तो आपको करना क्या है कि कार्यालय जिला आयुर्वेद अधिकारी बलौदा बाजार, जिला बलौदा बाजार, भाटापारा, कक्ष क्रमांक 90, प्रथम तल, संयुक्त जिला कार्यालय बलौदा बाजार, भाटापारा, छत्तीसगढ़ के नाम से आपको स्पीड पोस्ट करना होगा। देखिए ये एड्रेस लिख लीजिए अगर आप आवेदन करना चाहते हैं तो। इसी एड्रेस पर आपको जो है क्या करना होगा, स्पीड पोस्ट करना होगा फॉर्म भर के। फॉर्म दिखाऊंगा मैं नीचे, है ना, उसको भर के आपको इस पर स्पीड पोस्ट करना है। ठीक है, और इस डेट के पहले कम से कम 5-6 दिन पहले भेजेंगे ना तो उनके पास पहुंच जाएगा, क्योंकि इसके बाद जो आवेदन उनको मिलेगा उस पर बोल रहे हैं विचार नहीं किया जाएगा। ठीक है, तो अब बात करते हैं जो आपकी अर्हता और अन्य मानदेय पर। तो देखिए जो आपका पदनाम है ना वो है योग प्रशिक्षक, यानी कि जो योगा वगैरह सिखाते हैं उनके लिए जो ट्रेनर होता है उसी की पोस्ट आपकी निकाली गई है। अर्हता क्या है, 8वीं कक्षा अगर आपने पास की है तो आप इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। और जो मानदेय है, आपको जो पेमेंट मिलेगा वो मिलेगा प्रतिमाह 8000 रुपये।
ठीक है, अब देखिए कुल पद कितने खाली हैं, तो चौदह पोस्ट के लिए आवेदन मंगाए गए हैं, यानी कि चौदह पोस्ट है। तो अगर आप इसके लिए आवेदन करना चाहें तो कर सकते हैं। ठीक है, आपको दिया गया है अलग अलग जो है कॉलेजों में, यहाँ पर आपके लिए योग प्रशिक्षक की जो वैकेंसी है वो निकाली गई है। इस सभी कॉलेजों में आप देख सकते हैं सभी में एक एक पोस्ट है और चौदह कॉलेज हैं तो आपका चौदह पोस्ट यहाँ पर हो गया। ठीक है, देख सकते हैं आपका यहाँ पर देवसुंदरा में, खमरिया में, डमरू में, रावण, मोहरा, दतरेंगी, कसडोल, रिकोकला, टुंड्रा, आपका परसाडीह, सहिला, आपका सरियाडीह, दमाखेड़ा और निपनिया, इस सारे जगह जो कॉलेज है आयुर्वेद वाले वहाँ के लिए वैकेंसी निकाली गई है। अगर हम बात करें अन्य जो आपकी योग्यताएं हैं वो क्या होनी चाहिए, देखिए क्या मांगा गया है आपसे कि आपको तो पहले आठ हज़ार रुपये मानदेय देंगे। ठीक है, इसके बाद जिले के स्थानीय व्यक्ति को प्राथमिकता दी जाएगी, यानी कि बलौदा बाजार के जो जिले के बच्चे हैं उनको प्राथमिकता दी जाएगी। इसका मतलब ये नहीं है कि दूसरे ज़िले वाले अप्लाई नहीं कर सकते। अगर बलौदा बाजार बाजार वाले बच्चे अप्लाई नहीं करते या उनके पास ये योग्यता नहीं है तो ये जो है अन्य ज़िलों के बच्चों को भी दे सकते हैं। लेकिन अगर देखिए, अगर आप रायपुर से हैं और बलौदा बाजार से हैं, दो बच्चे मान लीजिए हैं, ठीक है, और अगर रायपुर वाले बच्चे के पास भी वही योग्यता है जो कि बलौदा बाजार वाले बच्चे के पास है, यानी दोनों के पास अगर एक ही योग्यता है तब जो है बलौदा बाजार वाला बच्चा सेलेक्ट होगा। लेकिन अगर बलौदा बाजार वाले बच्चे के पास योग्यता कम है तो जो है वो रायपुर वाला बच्चा सेलेक्ट हो सकता है। तो जो है आपका रायपुर वाला जो बच्चा है वो सेलेक्ट हो जाएगा। ठीक है, प्राथमिकता दी जाएगी उनको, किसको, बलौदा बाजार वालों को। इसके बाद अगला क्या योग्यता है कि अठारह साल के बेरोजगार व्यक्ति ही पात्र होंगे, कम से कम अठारह साल, ऊपर आपका कितना भी हो सकता है लेकिन मिनिमम अठारह साल होना चाहिए आपका, और आप बेरोजगार होने चाहिए। और आपकी यहाँ पर न्यूनतम शैक्षणिक जो योग्यता है वो आठवीं पास है। इसके अलावा जो है क्या है, योग प्रशिक्षक हेतु आवश्यक योग्यता प्रदर्शित करने वाला शासन से मान्यता प्राप्त संस्था का प्रमाण पत्र भी आवेदक को प्रस्तुत करना होगा। यानी कि योग के संबंध में आपको जानकारी है कि नहीं है, उसी संबंध में कोई प्रमाण पत्र अगर आपके पास है तो वो आपको प्रस्तुत करना होगा, तो ही आप इसके लिए एलिजिबल हो पाएंगे। ठीक है, इसके अलावा अगर हम बात करें कि आपका आवेदन अठारह अप्रैल तक पहुंच जाना चाहिए उनके पास। ठीक है, आवेदन पत्र जो है संयुक्त जिला अधिकारी कार्यालय भवन कक्ष क्रमांक नब्बे जिला आयुर्वेद अधिकारी प्रथम तल में कार्यालयीन समय में प्रस्तुत कर सकते हैं। यानी अगर आप चाहें, अगर आप स्पीड पोस्ट ना करना चाहें और अगर आप चाहें कि मैं यहाँ जाके दे दूंगा स्पीड पोस्ट अपना फॉर्म, तो आप जाके फॉर्म दे सकते हैं, ये भी कर सकते हैं। ठीक है, और आप इसके लिए ऑनलाइन आवेदन नहीं कर सकते, केवल आपको ऑफलाइन आवेदन ही करना होगा। ठीक है, तो ये थी कंप्लीट जानकारी इस वैकेंसी के बारे में। ये आप फॉर्म देख लीजिए, ये फॉर्म है आपका, अगर आप भरना चाहें तो यहाँ से भर सकते हैं। इस ये जो है आपको डिस्क्रिप्शन में जो लिंक है ना टेलीग्राम चैनल की, तो उसी टेलीग्राम चैनल पर ये डाल दिया जाएगा। तो अगर आप फॉर्म भरना चाहते हैं तो आप इसके प्रिंट भी ले सकते हैं वहाँ से। ठीक है, तो टेलीग्राम चैनल पे आपको मिल जाएगा, आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है, आशा करता हूँ कि वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।